असलाम आलेकुम वरहमत ल्लाही वबरकातो हूँ मेरा चौटा एक मेडिकल शॉप के टाइप में जो है दोस्तो मैं रख लिया तो देखे के दोस्तों ऐसा में धीरे से काटा पहले उसको वीडियो थोड़ा लंबी होती दोस्तों लेकिन पूरी वीडियो देखना आप लोग तो देखिए दोस्तों ऐसा काटा मैंने ऑपरेशन ब्लेड से लेकर उसके बाद थोड़ा रोई लगा के दोस्तों थोड़ा पोच दिया उ पइसके बाद आईसता ऐसता करके दोस्तों धीरे से काटा, तो इस वक्त मेरे पास ग्लोजस नहीं है, आप लोग है तो ग्लोजस लगाई ये बहतर रहता, तो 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 थोड़ा काटने के बाद दोस्तों इसको अंदर से देखिया आप लोग हालत कैसी हो गए थी इसकी तो दोस्तो आप लोग भी कुछ और रगार दाना नहीं खा रहे वराबर पानी नहीं पी burn तो दोस्तो आप लोग भी यह एक और चयक करें अपने का कुछ गाट वगरण reconstruct कौन्य यह मेरा दूसरा घात है क्वेर यह क्लिए अध पता नहीं marc चिछ आता बताए तो दोस्तों को कुछ एसका कुछ ट्रीटमेंट बता ये लो तो inatalari pay нас काटकर निकालना मुश्किल हो रही थी इसलिए मैं उसको थोड़ा ज्यादा काटना पड़ा दोस्तों क्योंकि स्टिचेस देते हो थोड़ी परेशान ही ना हो गुलके मैं छोटा काटिंगे सोंचा लेकिन दोस्तों काटना तो जो है इसका बड़ा काटना पड़ा देखिए दोस्तों कैसा नि निकाल के बतातू मैं आप लोगं को बहुत बड़ा बैक्टिरियल इंफेक्शन है दोस्तों अभी इसको बाहर निकालूंगा दोस्तो धीरे धीरे मन यह देखी दोस्तों यह देखी दोस्तों लाप ग्धना खतरनाक भेंकर है दोस्तों और जैसा जैसा वायरस बढ़ते रहता अब मैं इतना हुए तक वेट करके इसको निकाल दिया या नहीं बोले तो और भी बड़ा हो सकता है तो लहादा इसको मैं दोस्तों काट के पूरा अंदर क्लीन कर दे के पूरा अंदर वाश कर दिया इसको के ताके आजू बाजू कुछ भी उसके अंतड़ी या दूसरे रग पकड़ के भी नहीं है मेरे पाइज में रख लेकर मांने क्रीट्मेंट स्टार्ट कर रहा था दोस्तों इसको अंदर कि देखे दोस्तों अब इसके बाद में मैं थोड़ा वीडियो को थोड़ा स्पीड करता हूं दोस्तों क्योंकर वीडियो लंबा हुए तो भी आप यह जो बनारूं दोस्तों आप लोग देखिए आप लोग के भी कभूतर को कुछ ऐसा हुआ वाकिया पेश आया तो दोस्तों घबराने की कोई बात नहीं है क्योंके अभी किरला वगरा में तो हम लोग सुने थे के वहां पर कभूतर का A to Z ट्रीटमेंट होता मगर यहां हमार तो दोस्तों इसको पूरा क्लीन कर दिया मैं थोड़ा अंदर डेटाल से बगरा साफ करके फिर स्टिचेस कर दिया दोस्तों इसको ताके लगा दिया ताके लगाने के बाद दोस्तों थोड़ा इसके उपर टाक के सुकने का पौडरो डाला मैं उसके बाद थोड़ी जखम स पूरा साफ कर दिया दोस्तों इसको साफ करने के बाद अलहम्दलिल्ला उसके बाद में फिमेल मेरे पास सिट हो गए दोस्तों माशाला कोई तरीखी के अभी प्रॉब्लम नहीं है उसके इंदर तो दोस्तो वीडियो पूरा देखे आप लोग को समझ में आएगा इसलिए दोस्तो मैं ये वीडियो को थोड़ा आगे बढ़ाना चारूं दोस्तो कंटीनू रखे दोस्तो आप लोग दोस्तो वीडियो को पूरा देखे वीडियो अच्छा लगे एक लाइक जरूर करें दोस्तो वैसे नए भाई कोई है तो दोस्तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें ताके आगे आगे नए नए वीडियो आप लोगों को जल से जल नोटिफिकिशन आ सकें तो दोस्तो चलिए दोस्तो वीडियो को थोड़ा स्पीड करके बताओंगा आप लोगों को वीडियो पूरा देखना दोस्तो कर दोस्तो कर दोस्तो कर दोस्तो झाल झाल